नमस्का सातियों अगर आप टेट या सी टेट पास कर चुके हैं और आप लोग B8 या BTC कर रहे हैं तो आप सभी के लिए आज सबसे बड़ा फैसला सरकार की तरफ से आ चुका है अगर आप लोग B8 या BTC कर रहे हैं या आप लोग कर चुके हैं तो आप सभी के लिए आप डारेक्ट सिक्सक भरतियां सुरू की जारी कई नए नियम लागू B8 और BTC वाले प्रात्मिक सिक्सक भरतियों में करेंगे अपलाई साथी साथ अगर आप लोग एक सरकारी सिक्सक भरतियों का इंतजार कर रहे थे आज की वीडियो में आत पुलोगी अन तक देखें आँगी वलनेस पहले चलको सब्साइब करके नोडिफिकेशन कौन करने ताकि आँगे भी इससे सम्मधित खबने आपको बताई जाते रहे दोस्तों गूगल पर जाएए सर्च करें बीएट बीटी से हिंदी प्रो जैसे है अप लोग बीटी से हिंदी प्रो सर्च करेंगे फ्वेस्ट वेबसाइन मिल जाएगी इसको ओपन करें ना सिक्सक भरती की नई नेमावली हो चुकी जारी जी यहां दोस्तों आपको बता बताते किन सरकार ने काफी बड़ा फैसला यहां पे बीट और बीटी सी धारकों के लिए ले लिया है अगर आप लोगे एक सरकारी सिक्सक बना चाहते हैं तो आप लोगों को कई नए प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा बीएट धारकों को प्रात्मिक सिक्सक भरतियों के लिए आवेदन करने के लिए भी काफी बड़ी ख़बर बीट बीटी सी डारेक्ट सिख्षक भरतियों में आवेदन कर सकेंगे साथिसाथ को समाप्त किया जाएगा इससे समंदित कई ख़बर आ चुकी है इंप्रोव्मेंट इन क्वालिफिकेशन यहाप लोगों को देखने को मिलने वाला है साथिसाथ एक्जाम को और भी ज्यादा ट्रांस्पारेंट है किया जा सकें इसके लिए यहापका एक्जाम ऑनलाइन माध जा रहा है आने वाली सिक्सक भरतियों में अगर आप लोगों को अविदिन करना है तो कई नए दस्तावेजों के आपको आप सकता पढ़ने वाली है वहीं बात करें तो इस बार करीबन चार से लेकर पाच लाग सिक्सक भरतियां आप लोगों को देखने को भी मिलने वाली अगर आप लोग एक सरकारी सेखसक बनना चाहते हैं 2024-2025 में तो आप लोगों के लिए सुनायरा मौकव हो सकता है B8 BTC चातरों के लिए गुड नियूज है तो आप लोग भी जाके पूरी जनकारी यहाँ पे जरूर पढ़ें आँगे भी सम्मंदी जो भी अपडेट आएगे आपको बताएगे